बाबूजी आपसे कितनी बार कहा है, जो सामान जहाँ से लिया कीजिए वही रख दीजिए, यह आपका घर नहीं है जहाँ जैसे तैसे रहेंगे और कोई कुछ नहीं बोलेगा। ये गिलास यहाँ टेबल पर क्या कर रहा है? इसे रसोई में सिंक में रख दिए। अभी मिताली ऑफिस से आएगी तो गुस्सा करेगी, उसे ये सब फैला बिल्कुल पसंद नहीं है। और आप अपना यह अखबार, किताब, चश्मा और दवाई भी यहाँ से हटा लीजिए। ड्राइंग रूम साफ सुथरा होना चाहिए। मैं मिताली के लिए चाय बना देता हूँ, वह ऑफिस से आते ही होगी। प्लीज़ मेरा काम मत बढ़ाओ, समझे? गुस्से से अर्जुन अपने पिता राजेश जी से बोलता है। फिर रसोई में चला जाता है। फिर राजेश उदास मन से अपनी पत्नी सरोज की तरफ देखने लगता है। तो सरोज जी ने मुस्कुराकर उन्हें चुप रहने का इशारा किया। राजेश जी का कुछ दिन पहले ही आंखों का ऑपरेशन हुआ था। बेटे के बुलाने पर इस शहर में आ गए थे ताकि अच्छे से अस्पताल में इलाज करा सके। अभी डॉक्टर ने कुछ दवाइयाँ दी थी जो समय पर लेनी थी। उनकी पत्नी सरोज जी तभी कमरा साफ करने लगती है। राजेश को बोली कि यहाँ कुछ रह गया हो तो वह कल की तरह फिर से गुस्सा करेगी। लाइए गिलास में ही उठाकर अंदर रखा आती हूँ। सरोज जी अपने बेटे से प्यार से बोली, अरे अर्जुन, तेरे बाबूजी और मेरे लिए भी एक चाय बना देना, मौसम ठंडा हो रहा है। तू तो कॉफ़ी पिएगा, हमें वह अच्छी नहीं लगती, बदबू आती है, तो हमारे लिए चाय बना देगा। अर्जुन गुस्से में, अरे माँ अभी तो चाय पी थी, अब फिर पियोगे? थोड़ा अपने मन पर कंट्रोल रखना सीखो। बार बार क्या चाय पीना और खाना, यहाँ आकर तुम कुछ ज़्यादा ही खाना खा रहे हो और दिन भर चाय पी रहे हो। बेटे अर्जुन के मुंह से ये सुनकर सरोज हैरान रह गई। इसलिए तो आई थी। यहाँ आकर उन्हें लगा कि यह उनका घर नहीं है जिन्हें दो वक्त की रोटी और चाय भी नापतोल कर दी जाए। अर्जुन बोलकर वहां से चला जाता है। सरोज जी का मुंह उत्तरा देख राजेश बोले, रहने दो, मैं नहीं पीऊंगा। अपने गांव में जब कभी चाय का मन हो तो कभी भी किसी भी टाइम पी लिया करते थे। यहाँ हम अपने मन से खा भी नहीं सकते हैं। पता है क्यों? क्योंकि यह हमारा घर नहीं है। हमारा घर उसका पूरा अधिकार है, पर बेटे के घर पर हमारा कोई अधिकार नहीं है। यहाँ तो मुझे सोच समझ कर बातें करनी पड़ती है। मानो में नहीं, वह मेरा बाप है। बेचारी सरोज जी सर झुकाए खड़ी रहती है, सोच रही है मजबूरी में यहाँ आई थी। वह अपने पति के साथ अच्छी भली गांव में रह रही थी। अचानक से राजेश की तबीयत बिगड़ने लगी और उसकी आंखों में सूजन आ गई और सांस भी फूलने लगी। अब उन्हें कम दिखने लगा। अपने काम भी खुद अकेले नहीं कर पाते थे। गांव के डॉक्टर भी दवाई दे देते थे बस, लेकिन ज़्यादा आराम नहीं लगता था। बेटों को बताया तो उसने शहर आने के लिए बोल दिया। सरोज जी राजेश जी दोनों शहर आ गए। वहां डॉक्टर को दिखाया तो एक रोज जब डॉक्टर के पास वह बैठा था तो अर्जुन ने कहा, मम्मी आपके पास पापा के इलाज के लिए पूरे पैसे तो है ना, तभी मैं बात करूंगा। बेटे का इस तरह पूछना सरोज जी को अंदर से तोड़ गया।
फिर भी अर्जुन ने जो कहा उन्होंने चुपचाप सुन लिया। अपने आंसू आंखों में रोकते हुए उन्होंने बेटे के हाथ में फसल से आए सारे पैसे रख दिए। तब जाकर उसने डॉक्टर से बात की। सरोज जी यहाँ खुश नहीं थी, लेकिन पति की तबीयत के लिए वह कुछ बोल नहीं सकती। पत्नी की आंखों में आंसू देखकर राजेश से बोले, सरोज यहाँ से चलो, यहाँ नहीं रहना चाहता हूँ। मेरा दम घुटता है, यहाँ मेरा मन नहीं लगता। मुझे यहाँ क्यों ले आई? इस घर में मेरा दम घुटता है, ये हमारा घर नहीं है। सरोज ने अपने आप को संभाला, बोली, देखिए हम कहीं नहीं जाते, आपकी दवाई मुझ पढ़ी लिखी को कहाँ समझ आती है, इसलिए मुझे यहाँ आना पड़ा। अब जैसे तैसे आ गए ना, अब रहना पड़ेगा ही। जब इलाज पूरा हो जाएगा हम यहाँ से चले जाएंगे। मिताली भी ऑफिस से आ जाती है। वह बहुत गुस्से वाली होती है। मिताली आते ही अपने पति को काफ़ी के लिए बोलकर अपने कमरे में चली जाती है। अपने ससुर को ठीक ठाक तक नहीं पूछती हैं। इधर सरोज जी की डायबिटीज की दवाई भी खत्म हो गई थी। उन्हें थोड़ी थोड़ी देर बाद भूख लगती थी। उन्हें बहुत भूख लग रही थी। अभी खाना भी नहीं बना था ना अभी तक खाना बनाने वाली आई थी। बहू के बिना रसोई में भी नहीं जा सकते थे। अब सरोज जी से रहा भी नहीं जा रहा था। अब सरोज रसोई में से दो ब्रेड उठाकर सेक रही थी। तभी वह गुस्से में बोली, देखो तुम मेरी रसोई में ऐसे नहीं जा सकती। तेरी इतनी औकात नहीं है मेरी रसोई में आने की। ये हमारा घर है, तुम्हारा नहीं। इतना बोलकर मिताली सरोज जी को धक्का मारकर उसे बाहर निकाल देती है कि तुमसे अच्छी मेरी नौकरानी है जो खाना बनाती है। सरोज बोलती है, मुझे भूख लगी थी, एक ब्रेड ही दे दो, मेरी दवाइयाँ भी खत्म हो गई है। बहू बोलती, जा पड़ोसी से भीख मांग ले जा। जाकर अपने आंसू को रोकते हुए अपने पति के पास बैठ जाती है। अब उसका बेटा कुछ दिन के लिए बाहर जाता है। मिताली सरोज से घर का सारा काम करवाती थी, लेकिन रसोई का ताला लगाकर रखती थी। बहू को सरोज बोलती है कि मुझे भूख लगती है, दो रोटी दे दो। मिताली सरोज को धक्का मारकर बोली कि भूख लगी है तो भीख मांग कर खा लिया करो, यहाँ नहीं मिलेगी। फिर सरोज एक पड़ोसी के घर का दरवाज़ा खटखटाती है। बेटा दरवाज़ा खोलो, कौन है, क्यों बार बार दरवाज़ा खटखटा रहे हो, समझ नहीं आ रहा है क्या? जब कोई बार बार दरवाज़ा नहीं खोलता तो दोबारा नहीं खटखटाते। सरोज को देखकर बोली, क्या आंटी जी आप रोज आ जाती हैं? आपके बहू बेटा तो पूरी शान से घूमते हैं और आपको एक टाइम का खाना भी नहीं मिलता। इतना सुनकर सरोज बोलती, बेटा आप मेरे बेटे बहू को कुछ मत बोलना, वे मेरा बहुत ख्याल रखते हैं। वे घर पर नहीं है, इसलिए खाना मांगने आई हूँ। सरोज ऐसे ही जाती थी। अब रोज उसे सब घर से भगा देते हैं। आज उसे कुछ स्कूल के बच्चे मिलते हैं और स्कूल के बच्चों से खाना मांग कर ले आती है। स्कूल के बच्चे जब भी उस बुढ़िया को देखते थे तो वे उसको अपना पूरा का पूरा खाना दे देते थे। और फिर सरोज जी अपने पति के पास आकर बोलती थी कि बच्चे कितने अच्छे हैं, वह मुझे अपना पूरा का पूरा खाना दे देते हैं, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगता उनसे खाना लाना, लेकिन क्या करूं, आपको खाने के बिना दवाई भी तो नहीं दी जा सकती।
इसलिए मैं आपके लिए खाना मांगने चली जाती हूँ। फिर सरोज जी अपने पति को खाना खिलाकर दवाई दे देती है। अब सरोज अपने काम में लग जाते हैं। घर की साफ सफाई बर्तन सब सरोज ही करती थी। एक दिन उसकी अर्जुन की बुआ जी का फोन आ जाता है और सरोज से बात करती है। सरोज अपने आंसू को छुपाते हुए बोलती हैं, आप कैसी है? शांति बोलती हैं, ठीक हूँ, भाई कैसे हैं? आपके भाई भी ठीक है। लेकिन सरोज जी के बोलने में थोड़ा रोने की आवाज़ सी सुनाई पड़ रही थी। तभी शांति बोलती है, भाभी क्या हुआ, आपकी तबीयत तो ठीक है या आपको कोई और दिक्कत है? आप मुझे बता सकती हो। नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, सब ठीक है। लेकिन तभी मालती उठ जाती है और मालती को देखकर सरोज जी फ़ोन रख देती है। लेकिन फ़ोन रखा नहीं जाता है और मालती सरोज जी को डांटने लगती है। बोलती है कि तुमने अब तक ये काम नहीं किया और तुम इतनी आवाज़ कर रही हो, मेरी नींद खुल गई है। और क्या मेरे फ़ोन को हाथ लगाए बैठी हो? इस फ़ोन को एक तरफ रखो और इसे अच्छे से साफ करो। मेरे किसी भी सामान के आप ऐसे हाथ नहीं लगा सकती हो। मेरी नींद खराब हो रही है, इसलिए जल्दी जल्दी काम निपटाओ, मुझे सोना है। यहाँ आवाज़ करने की ज़रूरत नहीं है। शांति सब सुन लेती है। तभी शांति कल आने के लिए बोलती है। अगले दिन मालती अर्जुन की शादी की सालगिरह होती है। सब मेहमान बुला रखे थे, शांति भी आ जाती है। मालती बुआ जी को देखकर मुंह बना लेती है। बुआ जी अर्जुन को बोलती हैं, बेटा तुम्हें अपने माँ बाप दिखाई नहीं देते हैं, उनकी क्या हालत है देखो, तुम्हारी पत्नी उनके साथ कैसा व्यवहार करती है। मालती बुआ जी आपको हमारे घर के मामलों में बोलने की क्या ज़रूरत है? आपको किसने हक दिया ये कि आप हमारे घर के मामलों में बोले? आप अपने घर पर ध्यान दीजिए, हमारे घर पर नहीं, हम अपने घर का खुद देख लेंगे। सरोज बोलती है, तुम क्या बोल रही हो, ये तुम्हारी बुआ जी है। देखो आप तो रहने दो, दोनों बुढ़िया एक जैसी है, उनकी बहुत बेइज्जती करती है। बोलती हैं, इतना ही मुझ में कमियां निकालते हो, यहाँ से आप चले जाओ, इतनी मैं बुरी हूँ तो आप मेरे घर पर रह क्यों रहे हो, जाते क्यों नहीं? आप लोग यहाँ हमारे सर पर पड़े हो, चलो निकलो मेरे घर से। अब राजेश का सब्र का बांध टूट चुका था। राजेश चिल्लाते हुए बोला, बहू आज तुमने सारी हद पार कर दी है। सरोज बहू को सुना रही होती है, जिस घर की दोस्त तुम देख रही हो हमें निकालने की कह रही हो कि घर से निकल जाओ, पूछो अपने पति से यह घर किसके दम पर लिया है। इस घर के पैसे मैंने दे रखे हैं, इस घर के कागजों पर मेरे साइन है, समझी। अपने बेटे को खरी खोटी सुनाते हैं और बोलती हैं, हम अपने गांव जाएंगे कल और आज ही यह घर खाली कर दो, मेरे घर से निकल जाओ दोनों। अर्जुन अपने पिता के पैरों में गिर जाता है और गिड़गिड़ाता रहता है, लेकिन वह नहीं मानते हैं और कहते हैं कि तुम यहाँ से निकलो, जैसे बेटे के घर पर हमारा कोई हक नहीं, हमारे घर पर भी बेटे का कोई हक नहीं है। बहुत हुआ, तुम अपना देखो, माँ बाप का घर बेटे का घर नहीं है। आज से हम अपनी संपत्ति को दान कर देंगे, जो हमारी संपत्ति है मैं अपनी सारी संपत्ति दान करूंगा और हम दोनों अपने गांव लौट आते हंसी खुशी रहते हैं।
और अर्जुन और उसकी पत्नी इधर उधर भटकते रहते हैं। उनके जॉब भी चली जाती है और कभी अपने माँ के घर कभी किसी के घर, लेकिन उन्हें कोई शरण नहीं देता है, क्योंकि उन्होंने अपने माँ बाप के लिए बहुत गलत किया है। जैसे बोओगे ऐसे ही काटोगे, यही नीति का खेल है।